नौन स्टॉप एंटर्टेन्मेंट के लिए सब्सक्राइब करें शिमारू चानल्स जो घुंजे वही दिल की आवाज है तो गुंगे में है दिल की आवाज तुम जो घुंगे वही दिल की आवाज है तो गुंगे मेरे दिल की आवाज तुम कले कट रहे हैं जुपा के लिए लगी आग गिरते मका के लिए अवाल एक ही है जहां के लिए जमी क्यों लुके आसमा के लिए कहो कुछ जुबा पर अगर नाज है जो घुंगे वही दिल की आवाज है तो गुंगे मेरे दिल की आवाज तुम अर चर्श की आवाज है के लिए कर दो में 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 வ कइते को झाँ पाव किलादी के पैसे आंकल छे पाव। हर जगे जगड़ा ही जगड़ा यह कुँकनी मराठी का जगड़ा वहँ सि Queens नहीं। ग ओर्खा लाइड में ओ हर जगड़ा ही जगड़ा है किट जाए तुका कुछ नहीं है बहुत हर जगा दंगा पसाथ कभी जबान के नाम पर कभी धरम के नाम पर अंकल हमाई लब चार पहुंज जाए तुका सावियो चार पहुंड रे बेबी के हाँ बेबी स्कूल ना ना पाउंग एतले आनी स्कूल अको एतले हाँ हरे किट जाए तुका चापा उंकल ओरो विसरले नू विसरले नू विसरले सावियो चार पहुंड वे बेक हाँ सो सॉरी या सो सॉरी बेकर रहे पोशाण क्या हो गया हाँ प्ला देशको साब पॉलिकसन अप्ला सॉता देशकर अरे बाप ट्रांजिस्टर क्या हुआ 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 है जब मैं बेकरी पहुंचा सब कुछ नॉर्मल था अंकल पेद्रो न्यूस पेपर पर चपी दंगे फसाद की खबरों पर अफसोस चता रहे थे वो बड़बड आ रहे थे राजनीती पर चिंतत थे और कौन-कौन थे वहां पर हरोज की तरह तीन-चार गिराक थे और एक प् किया था वो भी येस वो भी गुड उसका बैड लग के वो बेकरी में गया और हमारा गुड लग हेलो हेलो जोएल येस ब्रदर आई हव गुड न्यूज फर यू वो बेकरी उर गया जोएल मुझे बेकरी उड़ाये जाने की न्यूज मिल गई है मैंने लियो और जेकब को जो काम दिया था उसका पुरा रिपोर्ट चाहिए बेकरी और जर्नलिस में टीप कनेक्शन है हमारे आदमी जर्नलिस पीछा कर रहे थे और वो बेकरी में घुस गया थोड़ी देर बाद बेकरी ब्लास्ट हो गया था क्या तो फिर अपना पूरा एविडेंस वो जर्नलिस के साथ खलास अब हमें कुछ डर नहीं आजाने में पहली बार कालेकर ने अपनी मदद किया कालेकर कालेकर इसी तरह के आक्टिविटीज कड़ा करकर सी एमकी चैर खसिट ना जबके मैं दुबारा इलेक्शन कराना चाहता हूँ उसने प्रेस कॉन्फरेंस बुलवाई है इसलिए मैंने भी प्रेस वालों को इन्वाइट कर लिया लेकिन जोयल ये न्यूज देकर तुमने मुझे बड़ा रिलाक्स कर दिया रिलाक्स ब्रदर इस हंगामे में किसी ने तुम लोग को देखा तु नहीं नो पुलीस आने से पहले हम लोग निकल कर तुमने वहां बैठे हुए आदमें किसी का फेस ऐसा वैसा नहीं देखा जो नहीं मैंने इतनी गौर से किसी को नहीं देखा मैंने कहा ना मैं अंकल पैद्रो की बाते सुन रहा था अच्छा इतने में एक आदमी घवराट में आकर कुर्सी पर बैठ गया उसका खुलिया याद है नहीं मेरे बहार आने के बाद प्लास्ट हुआ तुम वहां थे और फिर भी कुछ काम की बाद मालूम नहीं हो रही आम सॉरी जो देखा वो बता दिया संजीव स्टेट में देशत पहलाने के लिए मराठी और कोकुणी के नाम पे कुछ लोग ये साबित करना चाहते हैं कि गौर्मेंट नका रहा है बांडूरकर साथ ये तो अब आपकी डूटी है कि तुम जैसे लोग मिलते रहे तो हमें कुछ भी पता नहीं चलेगा मैं चलूँ वाई साचा हरी ऐसा है कि पाव ने निकला था और इतने सवेरे मा के जूते नहीं खाना चाहता तुम किस कॉलेजे पढ़ते हो पिता जी के देहानत के बाद मैं पढ़ नहीं सका ठीक है कल सु अधिने देर कहां लगा दी तुने तु बेकरी पाव लेने गया था की बनाने मा मैं पुलीस टेशन गया था पुलीस टेशन अच्छा आज कल पाव पुलीस टेशन पर भिकने लगे हैं अरे जो काम सुबा उटकर तुझे करना चाहिए था मैं और तेरी बहन करके आ रहे पुलीस टेशन जाना पड़ा तुझे ऐसे चक्रों में पढ़ने के जरूरत ही क्या है तो क्या मैं आंख बंद करके चलाता जैसे कोई फिल्म देखकर घर चलाता है मैं पहले ही तेरे पिताजी को पूली स्टेशन में खोचुकी हूँ मा अगर मैं खुद नहीं जाता ना वो इंस्पेक्टर दीपक बांडोट कर है ना वो मुझे घर से उठा कर ले जाता दूसरों की फिकर करने से पहले अपने घर वालों की सोच चल अब अंदर चल बहुत काम पढ़ाए चल अब कली की दुरगटना को लीजिए कि मैं कहता हूं उस बेचारे बेकरी वाले का दोश क्या था लेकिन उसको बली का बकरा बना दिया गया लेकिन वो बेकरी वाला इसाई था कौँकनी था आखिर उसे क्यों हां, तेस्तर ही चिया लूकँची चाल है भई जाहिरे, लोग तो यही कहेंगे कि ये काम मेज़ॉरिटी वालों का है मैं कहता हूँ अगर मेजोरिटी वालों पर ही दोश लादना है तो अपने ही भाई को खतम कर दो और कहो कि मेजोरिटी वाले माइनरिटी वालों को रहने नहीं देते साब ये भारत अगर लोगतंत्र भी हो जाए तो आखिर भावमत तो हमारी है कि माइनोरिटी वालों को माइनोरिटी वालों की तरह रहना सीख लेना चाहिए हम बेभगवान इस्वकों मानते हैं उनका आधरसन मान करते हैं परन्तों इसका रथ यह नहीं कि हम मराठी को हटाकर कोकड़ी भाषा का स्विकार कर ले और ये बात तो किसी से भी छुपी नहीं है कि जो केलेम के नेता बने फिर रहे हमारे इसाई भाईयों को हम हिंदू के खिलाब भढ़का रहे भी मैं कहने वाला कहूं नहीं हुझे बहतर तो आप लोग जानते है मेरा इतना ही कहना है कि अगर मेज़ोरिटी की भाषा मराठी है तो फिर मराठी से इत्रास क्यों अब आप ही देखिए कुछ दिन पहले की बात है एक Christian को boat का license नहीं दिया गया, क्यों नहीं दिया गया, इसलिए नहीं दिया गया, क्योंकि उसने application कौकणी में लिखी थी, मराठी में नहीं, इसका मतलब क्या है, मतलब साफ है, अब आप ही सूचिए, उस बेचारे बेकरी वाले क्रिश्चन का क्या कसूर था, उसने क्या भी गड़ा था, सत्ता धरी पार्टी के politics में मारा गया, और न्यूज ये फैलाई जा रही है, कि केलिम वालों ने, यानि कि opposition वालों ने, ये काम किया होगा, ये भी नहीं कहते कि काम किया है, हमारी पार्टी ये चाहती है, not only our party, जनत्ता ये चाहती है कि assembly dissolve हो, elections फिर से हो, क्योंकि इस government के हाथो, state control नहीं हो रहा, पब्लिक पे डर बैड़ गया है, और इस bakery blast के बाद में, तो लोगों को अपने security का कोई भरौसा ही नहीं रहा, और इन सत्ता धरियों को देखो, सत्ता में रहने वाले हर आदमी के साथ, आठ आठ security के men चलते हैं, उनके पास foreign के stamians है, bulletproof jackets डाल के चलते हैं, और लोगों का क्या, लोगों के security के बारे में कोई ख्याल नहीं, पब्लिक का क्या, वो रहे या मरे, कोई जगा safe नहीं रही, चाहे वो घर हो, या hotels हो, cinema houses हो, या fairies हो, या sea bitches हो, अरे मह, मा खेल के तब बैया, बहात रिक हो, और बैया खेल के बारे मह, अरे मां जब जब चाही लेगे प्रीश बढ़ जाए गए अरे मां तु भागेगा तो अच्छा नी होगा अरे उच्छा मां रूच्छा अरे इस्पेक्टर बांगोड करने मुझे एपिशन दिलाने का बादा किया है अरे मां मैं कॉलिज जा रहा है अरे पंद्रह बेस किने जाओ तक तक तो अपने रिकॉर्ड है बिटा आ करे जाए यह पुजेशन तो शी शासन का भी बाप है बिटा सलीम क्या आपकी बेकरारी का करार आ रहा है अर्च आरे मन रही है अदाब सलीम में अदाब अभी तक रोमे जूलिट नहीं आए वो दो तो नहीं आए लेकिन हा वो दो लल्लू आए अपने कॉंटेस्ट की प्रैक्टिस कर रहे है कर दो कर दो कर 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 क्या तुम लव यह एं नैचरली डिस इसकुष तोनो भाईयों में से एक भाई तो मुच रख लो तक tama बंबों को पहचानने असानी हो अब इन दोनों में से किसी ेख नो उससे 50 रुपे लिए इससे पूछो तो कैता asks स्मेलिय है , इससे पूछो तो उससने लिए अरे इसने लाव बनके कितनो बना बेंचलो में पैसे,चल लगता है अजमाल खरीने कले पैसे नहीं है यह तेरे बोले फॉसिया काड़िये क्या काना फुसी हो रही है औरतों की तरह अरे कुछ नहीं मैंने बदमाशों को पैसे दिये वापिस ले रहा हूं चल जा दे दू दे दे भाई तू भी क्या याद करेगा किलो भाई आगा है हमारी स्टोरी के हीरो हिरोईन आज लगबर्ड बड़े प्यारे लग रहे हैं आ याद शिस लुकिंग डान क्यूट आओ लगा मजनु आओ क्या संगीता जी पीटर साब यह कोई ताइम है यार आने का यार में सब को देर होगे त्यारोने में जूट बिल्कुल जूट पीटर महराज लेता है तो मैं तो किली देर से बिल्कुल जूट बोले है चलो चलो ख्लास नहीं अटेंड करना घंटी बच गई गंटी नहीं घंटा हाँ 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 है कि अ तुम लोग बैठो मैं आटंडेंस देके आता हूँ तु दंदा कर क्यों मारकोस दादा अरे आओ मेरे दुकान के पहले की रात तु जब भी अपना बिजन्स का बोनी करता है ना उद्र अपना दंदा पोच चलता है कितना चाहिए आधा तोला दे दे आधा तोला दे बस आधा तोला आजकल तुने बहुत कम कर दिया या सबस्केण का सब्सक्राइब मर्काई रमील गार दाधा एक ने को मोशन skorka सब्सक्रा acesso परोंस के विब अपनाऊ है और व तोल्य ख साली कर Izon प्रेटेब ड्रीज्सेट चर्प उर दो ड्रीज्स एप्ट प्रेश्ट नोजने खर्सकें तो है वह एलो दीफक हलो फादर हवादर हुआ यू इंव फादर फिट आज इस यंग मैं संजीव कामत फादर मैं यह से यह एडमिशन के लिए लाया हूं किस फैकल्टी में साइंस में फादर ओ दिन यू इंग इस बैच आप सर दीपक वह बेकरी बलास के बारे में कुछ क्लू मि नहीं फादर यह हमारे देश के निताओं को हुआ क्या है पस एक-एक दूसरे को ब्लेम करते रहते हैं कभी क्रिश्टिन लीडर हिंदू को हुआ हिंदू लीडर क्रिश्टिन को तुमने वो पोलेडिकल लीडर का स्टेट्मेंट पड़ा यह वही लीडर है जो सिर्फ अप पॉलेडिक्स यंग मैं फादर घर में इतनी प्रब्लम्स है कि दुनिया के बारे में सोचने का तो टाइम ही नहीं है ताइम निकालना चाहिए संजीफ क्योंकि इस कंट्री का फ्यूचर तुम ही लोगों के आतों में तो है तुम लोगों को यह जो रिलेजिन यह लेंगव दूसरे के साथ मिलकर प्यार से रहें फादर आपके जैसे सोचने वाले कितने होंगे इस दुनिया में सिर्फ दो एक तुम और एक मैं संजीफ के बारे में मैं अभी नहीं बता सकता अच्छा तुम तुम चाहो प्रिंसपल से मिल लो अच्छा और देखो मिलने आया करना ग प्रणें बारे में तुम चाहरो डिट्रा स्वर्म इस दुम बारे में अच्छा प्रणें कटेदिक हो एक जो अच्छा एंच्छा एंच्छा इंड़ अच्छा छिड़े के बाद जिया, शो मी ओके संजीव, तीपक की रिकमेंडेशन पर ऐसे स्पेशल केस में तुम्हें एडमिशन दे रहा हूँ तुरे जूस सेंटर पर बुला थे तू आया नहीं, क्यों नहीं आया तू? मैंने मा, मेरी माँ की तब्यत ख़रा थे माँ की तब्यत? जब किसी और जगह पर बुलाऊंगा और तुम अगर वहां पहुंचे नहीं, तुमारी हड़ी पसली तोड के रोदिनका समझा? इस आविने टरराइस का रखा स्टूडेंट्स को, I don't know what to do with him. लेकिन वो लड़के इस पॉलिश के तो नहीं है, जब देखो बार से गुंडे लेकर चला आता है, तीपक, प्लीज डू सम्थिंग, इस सालाप बंडूट कर खड़ा है, लफडा करें हम, छोड़ी से चल भाग। प्लीज डूट कर सालोगे लें, अगो चार, मैं देखिया तूँ अगलिजा बंडूब कर दो लेकर लेकर से तोब कर लेकर लेकर शोड़ी से चल भाग। कि इस साले पुलीस वारे ने तो सैंस लेना मुश्किल करती है गॉरत छोड़े बर्सो हो गया जोड़ा ऐसे चला आता है जैसे अपना पाप का घर हो बहुत दिन से मेरे चाको में जंग लगा है क्या तुम बढ़त का मड़े का नमाता है हाँ तक कि यह बार बार भागने से छुटका रह मिल जाये चंप निकंप अप्सक्राइब ले घर हाव पर लाए चिना उपर लाए उसक्ताइब लिए उपरला है अभुआ। पोगा पिरी सब्सक्राइब पकेजुप जरी कैना समय जरी सब्सक्राइब आप चाहिए बंग। आप चाहिए जाप किसी पिसा जी सबीन स्पेक्टर दीपक बांदुड कर मर्डर केस में कुछ आगे बढ़े आप हाँ दो चार सस्पेक को पकड़ा तो है बटानाव हेट इस टेलीफोन कॉल्स चाहे किसी को भी पकड़ो फॉरन फोन आने लग जाएंगे जराक्षाल रखिये मेरा आदमी है मैं बत्रिस दातों में एक जबान हूं कालेकर साब यह तो बताइए आखिर आपने पकड़ा किस किसको वोई सैबी लियो जैकब और राउडी जुझे भी यही उम्मेद थी और मैं यह भी जान गया फोन किसने किया था लेकिन ब्रदर वो पूरी निंग पात्रों तु का कितले फाउटी संगले हैँए तु का कितनी बार बोला यहां आने की जरूत नहीं जोल के ओफिस में जाया करो पातराओं मैं ऑफिस गया था पन जोल यहां था इस लिए मैं तुम्हारा बेल हो गया ना वे बेह तर स्वर्ध केस तर चालू अ सा चालो चालेंगा तुम्हें छुड़ाने के लिए मुझे क्या क्या करना पड़ा मालूम है वो इंस्पेक्टर बंदोतकर हम लोग को बहुत सताता था तो उसे जान से नहीं मारना था देखा नहीं वो तो मर गया लेकिन सारी पुलीस अलर्ट होगी सभी तेरी वज़े से मेरा तीस लाग का माल पकड़ा गया और परेशानी अलग हुई समझे जोल अगली कंसाइनमेंट आने से पहले मुझे हर तरह का साटिस्फेक्शन चाहिए डू यू अंड़साइंड यस ब्रदर साभी पात्रों तुम अपना सारा ध्यान कॉलेज के एलेक्शन पे लगाओ तुम्हारा केस आस सू साभी सूर बेल पे छुब किया सुना है उसकी बहुत पैचान है एक फोन किया और बस तुम्हारे डेडी को चाहिए कि ऐसे लोगों को बचाने जो आये उनकी बात ऑफिसर्स को ना सुनने दे अगर संगीता के डेडी अब इस तरह को मामलों में उलजने लगे तो फिर अप हां उस दिन तुमने साभी को चाकु मारते हुए देखा चाकु मारते हुए नहीं यही तुमने ब्यान दिया था और साभी और उसकी ग्यांग पकड़ी गई जो देखा था वो बता दिया और फिर भी साभ चूल गया बड़ संजीव तुम्हें इसे लोगों से उलजना नहीं चाहिए दीपक बांडोड कर जैसा शरीफ और इमानदार पुलीस आफिसर मार दिया जाए और मैं खामोश रहूं आखिर क्यों क्या कसूफ था उसका परदाश नहीं का सकता एवरीबड़ी आउट गेराउट वार्या साभी आपला करेंगा तुम सब भी चलो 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 संजीर चलो चलो तुम लोग जाओ पागल मत बन्यार जबरदस्ती तूभी तुम ने मेरे खिलाफ स्टेट्मेंट क्यों दिया अफसोस तो इस बात का है मैं वक्त पे नहीं पहुंच सका वर्ना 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 क्या वर्ना तेरी बेल नहीं होती डॉंट टॉक शेट वर्ना तुझे भी बंडो डर के पास पहुचा दूंगा अपनी शकल देखिये तुन्हें शीशे में हाँ अपनी शकल देखिये तुन्हें शीशे में हाँ अबे तेरी तो कमान यह मत समझना तुम लोग के संजीव बखेला है चल संजीव साभी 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 जवानी के दिने है प्यार किये जा खुशी हो या गम हो यार जीए जा कुछ काटे दिये जा कुछ भूल लिये जा कुछ काटे दिये जा, कुछ भूल लिये, जब वो जवानी के दिल है सपनों की सारे राते, मस्ती के सारे दिल है और जवानी की रंगिनिया सपनों की सारे राते, मस्ती के सारे दिल है और जवानी की रंगिनिया कुछ कस्में दिये जा, कुछ वादे किये जा ऐ जवानी के दिन में हैं प्यार किये जा खुशी हो या गम हो यार जिये जा कुछ काटे दिये जा, कुछ भूल लिये जा हो जवानी के दिन है अपनों से है दिल लगी, घैरों से है दोस्ती अनोखा, ये अपना जहा ये प्यार का जहां, यहां प्यार किये जा जवानी के दिन है प्यार किये जा, खुशी हो या गम हो यार जिये जा कुछ काटे दिये जा, कुछ भूल लिये जा ओ जवानी के दिन है, जवानी के दिन है, जवानी के दिन है जवानी के बिन है हम जनम से जानते हैं संगीता इसी डॉन माइन पहले मुझे घर छोड़ो फिर संजीत को छोड़ना मुझे रास्ते में उतार देना अब बस में चला जाओं अब हम इतने बुरी तो नहीं क्या आपको घर तक न छोड़ें बातों बातों में आगे ना निकल जाना यहां से संगीता लवकुष को फोन कर देना कल मेरी मोडसाइकल कॉलेज लिया है ओके संजीफ बाइ ओके लाइ अब आप आगया नी की तक्लीफ करेंगे इस यह इस वाइन सबढ़े चिन कॉर्टुबान मा का बोरिंग लागवनांत आम टोटली फेड़ फेड़ पिद अभी अभी क्या नाम हा उसका संजीफ कामत राइट संजीफ कामत लेकिन संजीफ के साथ उलजने के उसे जरूरत क्या थी अगर कालेकर का आदमी है तो वो खुलकर सामने आ गया है वो संजीव कालेकर का आदमी नहीं पंदोतकर का आदमी है वो पुलीस वाला जिसे सैभी ने सुला दिया था उसी ने तो कॉलीज में ड्मिशन दिलाया है इट मीन्स संजीव के पुलिस के साथ कुछ न कुछ रिलेशन्स है जोयल उसे चेक करना बहुत जरूरी है और उस सुर सैबी से कह दो अगर एक भी पुलिस के सावर बना तो मेरे लिए उसे बचाना डिफिकल्ट हो जाएगा मा सोरी हाँ खाना खाओगे हाँ बहुत भुख लोगे है अब भी लाती है अब पर के अब चल्पा चल्पा मैंने अब इसे खाना नहीं देना भाग भाग देखती हूं भाग के किदर जाता है तूंट अरे शिल्पी तू यह सब क्यों करती है मा ने अगर देख लिया तू मेरे लिए खाना और कंबल लेकर आई है वो तुझे कच्छा चबा जाएगी वो पिछले जनम में जरूर आक्षिशनी रही होगी कैस्ता तो नहीं लिकिन कोई मां भी ऐसी नहीं होती जो अपने एकलोते बेटे को छेशनी रात में घर से भाहर निकाल देए उसने तुम मैं निकाला नहीं हुआ है तुम झुद भाग कर आए हो घर से वहां रहता तो पिठता तुम में को बहुत सथात्यों वाहिए कि साथ हाता हूं मैं जब तक भाफु हमान उस्वा कि नहीं तब किसी कि नहीं सोच्ट तोक्री दोटोकरी सपने टुमारे बारे में मां के पास उसे हवा देती है ढूप देती है और शेएक कर रख देती है अब जैसे मैं घर आता हूं वो मियान से तल्वार निकालती है जैसे कि मैं उसके सपने चुरा कर ले जाओंगा नहीं बैया अगर ऐसा होता तो क्या मा मुझे भेजती है खाना देकर क्या यह खाना माने बेज़ा है और यह कंबल भी बेज़ा है थट काने का मजा ही खतम हो गय इसलिए खाना तीखा लग रहा था अब तो खाने का मजा ही फुस हो गया ओ भाईया अच्छा अच्छा जल्दी दे थंदा हो जागा खाना पकड़ यसे खाईगी यह ले मजा आ गया संजीव ने सावी की छुटी कर दी यह तो होना ही था बहुत मसाया देखो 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 चर्सी सुटा बना रहा है सलीम तु यह बुरी आज़त नहीं छोड़ेगा छोड़ दी यार छोड़ तु चरस और ब्राउन शुगर से अपनी जिंदगी क्यों तबाह कर रहा है यह चीजें दीमक बनके तेरी जिंदगी को खा जाएंगी तु अपने माबाब का इतलोता बेटा है तुझे इतना भी खायल नहीं बंद कर यारी अपना तु लेक्चर लेक्चर ठीक है यार मैं वादा करता हूं आज के बाद नेवर अरे छोड़ यार तू हर दिन यही कहत है और तुम फिर भी अगर फॉजिया यहां होती तो कितनी शर्मिंदा होती मैं वादा करता हूं संगीता कि फॉजिया और तुम लोगों के लिए मैं आज से यह पीना छोड़ दूंगा आई प्रमिस यू गुद तो इसी खुशी में हम तुम्हें खुश करते हैं सूटा मारो सूटा सूटा लगाओ यारो लो एक दूजे का जूटा जुड़ जाएगा दिल जो तूटा मारो सूटा सूटा लगाओ यारो लो एक दूजे का जूटा जुड़ जाएगा दिल जो तूटा मारो सूटा मिलाओ लाल परी से काली कोली से नजरे मिलाओ सिगरट को मारो गोली चिलम में भरके उडाओ हम तो नजरे में लेकिन घरवालो का भाग भूटा जुड़ जाएगा दिल जो तूटा मारो सूटा सूटा लगाओ यारो लो एक दूजे का जूटा उड़ जाएगा दिल जो तूटा मारो सूटा हो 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 इरा किया इरानी करने दो उनको लडाई इरा किया इरानी करने दो उनको लडाई दुनकी में तुम ना यादो करना किसी से लडाई उनको क्या मतलब किसने सोने की चिडिया को लूटा सूटे ने हाएर लूटा मारो सूटा सूटा लगाओ यारो लो एक दूजे का जूटा जुड़ जाएगा दिल जो तूटा मारो सूटा संजीव प्लीज लिसन टू मी नहीं यार यह इलेक्शन एलेक्शन मेरे बस का काम नहीं तू क्यों नहीं ख़ड़ा हो जाता तू हीरो बन गया है अरे अंदर अंदर से सब लोग बहुत खुश है कि ए तु आया से अभी की पिटाई करने वाला यार्टा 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 इसलिए तू इलेक्शन जीते ही जीते और हम सब का भी यह खैल है यार्टा तू मेरी मा को नहीं जानता मैं जो कुछ भी करता हूं वो मुझे डांट देती है यार्टा अगर हां कह तो मा को भी जाके मना बोगा यार्व पीट डालेगी हम सब को संजीव तो का फादर आप बजाए पुईता मैं मिलके आता हूँ हाँ हो कर आँ है कि संजीव है मैं मिस्टर कलेकर से मिला था कलेकर हाँ तुम नहीं जानते उनको नहीं अरे वही अपनी संगीता के डैड़ी मिस्टर शेशांग कलेकर मराथी सिवसंग के सेग्रेटरी है और इस इलाके के MLA भी वो तुमसे मिलना चाहते थे मुझसे फादर हाँ वो सब खबर रखते हैं उन्हें पता चल गया है तुम्हारे और सेभी के जगड़े के बारे में कह रहे थे कि मैं ऐसे लड़के से मिलना चाहता हूं और फादर ये जा बास पुर्शतम अपोजिशन लेडर्स के मिटिंग जो तुन्हें भंग कराई मजा आ गया सुना है सब सर पेर रखकर भाग गये ये सवाब का आशिरवादा दादा साहिव अरे नाई वेड़या ये सगलित तुझे कमाल है दादा साहिव मुझे आपसे एक रह ले नही हाँ बोल बोल याद है अपने एरिया में एक होटर प्रजेक्ट की बात की थी मैंने हाँ उस समीन पर एक पुराना बंगला है उसके माले की बहुत पहुँच है इसलिए खाली नहीं कर रहा है तुस्से उची क्या पकता है पुर्शुत्तम सुन अपने आद मिले जा मकान को आग लगा दे वाकी आगे का सब मैं सबालता हूँ दादा साहिब अब मैं बेफिक्र हो गया साहिब संजीव साब आये संजीव कामत हां तुम्हें सकरो उससे स्विमिंग पूल पर बिठाओ म मैं आया है हाई हाई संजीव हाई संगीता तुम कॉलेज नहीं गई आज नहीं गई तुम कैसे आए तुम्हारे डैडी ने बुलाया था रॉकर ने कहा हूँ मीटिंग में है अहां उन्हें ने कहा कि पूल सेर पर जाकर बैठ जाओ बैठो मैं अब ही आई कि अगर तुम क्यों नहीं मेरा मतलब है तुम समझ गया ना उसकी बात अलग है चुनाव में भाशन देने पड़ते हैं और मेरे घर में बाशन सिर्फ मेरी मा देती है और हमारे घर में मेरे डैडी क्या बुर्य चल रहा है हमारी कुछ नहीं डैडी यह संजीव कामर संजीव कामर संजीव कामर अचा मैं चेंज करके आती हूं और संजीव तुम जाना नहीं है अगे संगीदा अगे चाह पाठो तुझा संजीव साथी हो डैडी है सुनाओ बेड़े कैसी पड़ाही चल रही तुमारी ठीक चल रही सर मैं तुम्हारे प्रिंसिपाल से कली मिला था अरे भई बहुत तारीब कर रहे थे हो तुमारी सेभी को जो तुमने सबक सिखाया सर वो तो यूही उदज पड़ा था बहुत अच्छा किया बहुत अच्छा किया तुमने बहुत गुंडागर्दी पर उतर रहाय था वो सुना है तुमने इलेक्शन में हिस्सा लेने से इंकार कर दिया आपको कैसे मालम है सर अरवी तुम्हें पता नहीं हमारी जासुस तुम्हारे साथ पड़ती है और डाड़ी हाँ संजू तुमने मेरी बात का जवाब नहीं सर मुझे राजनीती से कोई लगाद नहीं और ना लीडर बनने की कोई इच्छा है कभी कभी दूसरों की भलाई के लिए अपनी इच्छाए बदलनी पड़ती है तुम्हें मारूब नहीं तुम कॉलेज में कितने पॉपिलर हाँ संजीव कॉलेज में हरे की जबान पर तुम्हारा ही नाम है सब कहते हैं कि साभी के खिलाफ कोई खड़ा हो सकता है तो वह तुम हो तुम मेरी बेटी हो तुम्हें फोर्स करना भी नहीं आता अर भी जरा अच्छी तरह जरा प्यार से कहो संजीव खामत जी मैं आपसे हाथ जोड़ कर विंती करती हूं क्या आप एलेक्शन में खड़े होकर साभी जिसे गुंडे से हमारे कॉलेज को बचा ले प्लीज कितर जाता है बात रूम कॉलेज के खुला मैदान है वहां जाओ क्यों चल जाना पास्टर्ड चल बस अजारो बैस जारा है यह जारा है यह जलता दो अच्छा है यह तुम्हारा मल कम जलाने का कि जादा चला यह तुम्हारा अच्छा यह तुम्हारा जलता पस अच्छा है लेले यह इसी बात पर एक पफ और लेले लेक्टु कहता है तुम्हें लेलूंगा लेकर अब इसके बात तुम्हें फोर्स नहीं करना था बड़ीज लेले अब अच्छा यह तुम्हारा जारा हैं They don't belong to this institution. मुझे इन के identity card काहँ है. Father, यह मेरे साथ आया. मुझे मिलने आया. तुमें मिलने आया. College के work तुमें यहां पर मिलने आया. इन से कओ तुम्हें बाहर जा के मिलेए. But father, I have... मैं कुछ ने सुनना चाहता हूं तुम लोग. You! Out! चल रहे. आउट बट फादर आउट आउट इसेड चल रहे आउट और यो इस अपर अपर कुछ नहीं हम लोग तो सिरफ इदर सिगरेट पी रहे था फादर चुपके देखो सली तुम्हें अच्छे लड़क्या अच्छी फैमिली क्यों तुम अपनी लाइफ इस नशे में बरबाद करए हो आइं सॉरी फादर आगे से नहीं करूंगा आइं रेली सॉरी तुम अभी से लड़काना लगी आगे जाके पता नहीं तुम्हारा क्या हलोगा आगे चल था अठेंड चाहिए पाशेया में तुम्हें बहुत प्यार प्रफाजया, बहुत प्यार करता हूं मैंने कई बार तुम्हें कहने की कोशिश भी की लेकिन अपने से बना ही नहीं यार तुम्हेरे सामने तो मैं बोली नहीं पहता हूं पता नहीं तुम समझोगी कभी या नहीं आपए लए लुए Это अभूड, आसेम्हे इसके पूरा cloudy आपिंहे अभूड अउफशच में कभी नट गुंए कि कुरें यारान हो उनकोड थे श्की फेकरापिक आप के शिजा हरो में चश्लेने नहीं तुझ से ये पूछने आया हूं कि Fadr Mario को अपन लोगों के बारे में क्या क्या बताया बोल फादर Mario बो समझता है कि नशा बहुत पूरी चीज है मगर उसे क्या पता कि मैं नशा के बाद फौज आकर कि कितना करेब आ जाता हूं अब तुझे उससे ना तूर कर देते हैं बोल साले बोल फादर मारियो के तो आप उनलोगों के बारे में क्या पता है ने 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 बोलु गण। ने बोलुगा ने बुट। अगर तुने किसी को बताया कि ट्रक्स के सप्लाइ हम करते हैं याद रख चरसी याद रख तेरी फौजिया तुझे कभी नहीं मिलेगी को यार है? चलो! सलीम! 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 इक हो लोगते? सलीम! मैं कुछ नब बदाऊंगा मां मैं कुछ नब आणगा कच! ठीक ठीक जला थेंक्यू, हाई हाई सर मैं सलीम के बारे में यह बड़ी गंबिर बात है संजू मैं जानता हूँ यह किस ग्रूप का काम है कॉलेज में ड्रक्स के धंदे कौन चला रहा है सर अगर आप जानते हैं तोने पकड़ाते क्यों नहीं I'm sorry my boy यह एक मजबूरी है यह जो ड्रक्स के रैकेट है वो जोयल फर्नांडिस का है और उसे डेनिस परेरा का प्रोटेक्शन है और वो डेनिस परेरा जो आजकल के लेम यानि कोकणी लॉबी का नेता वरा है इसलिए गौर्नमेंट इस समय इस पोजिशन में नहीं है कि उससे छेड़े यह कैसी डिमाक्रसी है यह कैसी सरकार है सिर्फ इसलिए कि कोई स्मगलर या कोई ड्रक्ट्राफिकर किसी एक लॉबी का नेता है उसे छूट दी जा रही है वो मनमाई कर रहा है मैं तो आज भी त्याग पत्र देने के लिए तैयार हूं लेकिन क्या सिर्फ मेरे त्याग पत्र देने से समझ से हाल हो जाएगी नहीं कुर्सी छोड़कर हमें आज जो कुछ करना है वो भी करनी पाएंगे बगैर सत्ता के कुछ भी करना नामुम्कीन है इस संगर्ष में हम सब को शामिल होना पड़ेगा लेकिन दुरभाक की बात तो यह है कि आज की युवा पिड़ी इस से कत्रा रही है आज देश की राजनीती के लिए कॉलेज इलेक्शन भी उतने महत्वपुर्ण है यही तो बात को समझता है वेटि आजकल देश भर में इतने युवा डल हुए है वो इसे लिए आजकल कॉलेज में गुंडागर्दी करके अलग अलग राजनीतिक डल अपने अपने लोगों कुछ चुन कर ला रहे सहभी जैसे गुंडे विद्यार्थियों के नेता बने फिरते रहे थे और संजीव जैसे योग जिन में इन गुंडों से टकरानी की ताकत है जिन में पचाडनी की ताकत है वो इलेक्शन से कत्रा रहे नए सर मैं कत्रा नहीं रहा हूँ इलेक्शन से ज्यादा मैं गुंडों और ड्रग डीलर से ने पटना ज़रूरी समझता हूँ इसलिए तो तुम्हारा कॉलेज इलेक्शन जीतना बहुत ज़रूरी है तुम्हारा कॉलेज परेरा जैसे दुश्मनों के हाथ मत जाने दो अगर तुम चाहो अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हारी मदद करने के लिए तयार हूँ ठीक है सर मैं अपना फैसला बदलता हूँ माइलेक्शन लड़ूगा कॉलेज से घंदगी हटाने के लिए माइलेक्शन लड़ूगा लेकिन साभी के सामने संजीव का जीतना इंपॉसिबल है वो तो कल आया है कॉलेज में और हम लोग सीनियर है कितना अच्छा इंप्रेशन है ये साभी से कॉलेज स्टूडन्स कब तक डरेंगे उन लोग को तो संजीव कामच का पूरा सपोर्ट मिला है तों परी कॉलेज मेरा है अब उनका ही जोर चलेगा और अगर किसी ने गटबट की कुछ लोगों से पुछते भीर किसने मारा य från संजीव के सब बतले का भूट सवार है सलीम की पिटाई करने वालों की तलाश है से, इलेक्शन की तो फिकर ही निये से, संजीव चीक ही तो कह रहा है, हमें मालूम तो करना चाहिए, रही इलेक्शन की बाद वो तो हम जीती रहे हैं, और काम भी चली रहा है न, हवा मैं बात मत करो संगीता, साभी से जीतने के लिए हमें कड़ी मेहनत कननी होगी, और हो सकता है साभी की शरारत हो ये, हमें डराने के लिए, संगीता के डैडी न मुझे बताया, कि जोल फनांडिस साभी के जरी है, फिर जाईए, लड़कर फैसला कीजिए, वो जो मारधार करता आया आप भी वही जाकर कीजिए, मुझे इले यानि के हिंदू और क्रिष्टिन के बीच में एक दिवाल खरा हो गया, लेकिन इन लोग लड़े क्यों, याद है उस दिन मार्कोस ने मेरे छोकरों के साथ सलीम की ठुकाई की थी, जिसे तुम मिस्तेक बोला था, उसका अब फाइदा हुआ, संजीव बोलता है आप उनसे लड़ो, सलीम के वास्ते, और पीटर बोलता है पहले एलेक्शन लड़ो, बस इसी पे जगड़ा होगे, गुड, ये जगड़ा को और बढ़ाओ, कॉलिज में लोगों को और बढ़काओ, अभी अगर इन लोग लड़ाई जगड़ा कर रहे हैं, तो आगे जाकर इन लोग क क्या, एक क्रिष्टियन जोकरा और हिंदु जोकरी, गॉड, अब हम पीटर को अपनी तरफ खीचने का कोशिश करेंगा, इतना नाराज होने की क्या बात, मान जाओ, अब मान भी जाओ, यार, देखो, मैं हिंदी फिल्म हिरोईन की तरह, तुम्हारे पीछे पीछे गाना गाते नहीं आऊंगी, किस इशार में खूब कहा है, क्या मजा बार-बार मिलता है तुम्हें हमसे रूट जाने में, रूटने में लगती हैं दो घड़ियां, रूटने में लगती हैं दो घड़ियां, उम्र कर जाएगी मनाने में, वावावावावावावावावावावावावावावावावाव पीटर ओः पीटर जबसे थुमारी सण्झीव से बहस हुई है तुमने तो मुस्कोरान ही छोड़ दिया है मेरे सामने संजीव का ना मतलो तुम अरे दोस्त है वो हमारा साथ ही है और फिर तुम ही ने तो उससे सावी के सामने खड़ा होने पर मजबूर किया और अब इसका मतलब यह नहीं के वो जो कहें वो ही हम सब करें सलीम की हमें भी फिकर है और इलेक्शन भी ज़रूरी है वरना वो सावी सर पर सवार हो जाएगा वो अपनी जगे सही है तुम अपनी जगे सही मिल बैटकर हल निकाला जा सकता है लड़ जगण के थोड़ी ना और फिर सूचो इस बात का इलेक्शन पर भी असे पड़ सकता है जिस तरह अभी समझा रही हो वहां नहीं समझा सकती थी वहां तो तुम संजीव की तरफ दार कि तुम्हारी महबूबा सिर्फ तुम्हारी तरफदारी करे चाहे बात सही हो या गलत नहीं है बात नहीं है मैं संजीव की वज़े से बहुत अपसेट हूं मैं तुम्हारी हर नजर को पहचानती हूं और तुम्हारी आंकों से साफ पता चलता है कि तुम मुझ से नाराज ह अरे तुम तो एमोशनल हो गई हो, मैं मानता हूँ कि संजीव की तरफ बोलते वे मुझे पुरा जरू लगा, लेकिन तुम्हारे प्यार पर शक ना कभी किया है, ना करूंगा I love you, संजीव I love you अब तो नाराज की हमेशा के लिए खाता हूँ? हाँ और संजीव से? देखो, अब इसके बारे में बात ना करूँ, मुझे सोचने का मुपादे सोचो बाद सोचो लेकिन सोचने में मेरा बत्री नहीं भूजाना संजीथा, मैं अपनी हर चीज़ भूल सकता हूँ लेकिन तुमारे जिंदगी से जूड़ी कोई चीज़ का भी नहीं भूल सकता कल मिलेंगे अब बाए लेकिन इस तरह गाड़ी रोकने का क्या मतलब हुआ? तुम मेरा क्रिश्टियन ब्रदर है, तुमको कुछ समझाने का है क्या? तुम काले करका लड़की से लव करता है गुड उसको क्रिश्टियन रिलिजिन में लाएगा यह मेरा पर्सनल मामला है और मैं इसमें किसी को इंटरफियर कनने का राइट नहीं देता चलो पर्सनल लाइफ में कुछ नहीं बोलता लेकिन कॉलिज लाइफ में बोल सकता है तुम संजीव से लड़ाई किया फिर से गुड क्योंकि अब क्रिश्टियन और क्रिश्टियन दोनों मिलके वो हिंदू को हटा सकता है तुमारा लेक्चा खतम हुआ हाँ अगर तुम अपन का मतलब समझा तो मतलब भी समझ गया और तुम लोगों को भी हम स्टूडिंस को बाहर की पॉलिटिक से कोई मतलब नहीं एन नमबर टू हम ना हिंदू है ना मुसल्मान ना क्रिश्टिन है हम दोस्त हैं समझे धरम मजभ और रिलिजिन की नाम पर हम स्टूडिंस को भढ़काने से तुमको कुछ नहीं मिलने वाला तुम सिर्फ अनपड अनदुकेटे लोगों पर असर डाल सकते हो लेकिन वो भी अब थोड़ा बहुत समझने लगे है वा वा तुम कालेकर का सन इनलाउ बनके बड़ा लीडर बनेगा लेकिन संजीव तुमको नहीं बनने देगा तब तुम मेरा याद करोगे लिटल ब्रदर तुम याद करोगे तुम्हारे सेजेशन का थैंक्स, OK? अप योर्ज मैन गुद आफ़नून बॉइस गुद आफ़नून फारर इलेक्शन की तैयारियां हो गही? हाँ फार, कल वोटे है संजीब मैंने सुना है तुम्हारा कुछ पीटर के साथ में जगड़ा हुआ है देखो सन यह अच्छा नहीं है ना तुमारे लिए ना इस ग्रूप के लिए फादर खास कोई बात नहीं बस एक चोटी सी मिसंदेस्टानिंग होगी थी चोटी सी चिंगारी को लोग हवा देकर आग बना देते हैं अगर तुम आपस में लड़ते रहे तो ऑपोजिशन बहुत स्ट्रॉंग हो जाएगी फादर हमने तो इन दोनों को बहुत समझाया लेकिन यह लोग मानते ही नहीं नहीं मानते हैं तुम्हां पीटर को समझाता हूं कहा है पीटर वो तो आजाया नहीं और संगीता आज संगीता का बर्दे है हम सब वहीं जा रहे हैं फादर आप भी प्लीज आएगा था फादर फादर प्लीज थीक है चलेंगे मैंनी हैपी अप्टर अप्टर देश संगीता थैंक्यू के कटने के बाद आना था मैडम एक गुरू ने कहा है कि पार्टी में लेट आने से इंपोर्टन्स ज्यादा मिलती है आहां आज आप तो कुछ प्रॉमिस किया था मैंने प्रॉमिस अच्छा जैसे कुछ याद ही न मैं मानती हूं मैंने प्रामिस किया था लेकिन यहां क्यों और यह लो यह दो ना आगए ओन नौ तो है इक्स्कीज मी मैं अभी अ मुबारक हो संगीता थैंक यू कल हम तुम्हें मुबारक बात देंगे किस बात की अरे इलेक्शन जीतने की तुम्हें पुरा परोसा है हां और मेरा यकीन कभी नहीं तूटता आई संजीफ आई मैंने तो कहा था हाहा अभी बढ़र्द संगी अभी बढ़लाए थैंक तुम्हें उपार्ण आगे दौता थैंक आई इसमाइ अनर हमारे बढक कोई आप्र याप्र कर देना याप्रदीग में एड़र लोग्ता आट पार्दीग में आट्ची अच्छी अच्छी लोग्ता और आप कैसे हैं फादर माई बाला चान थैंक्ट वेर नाइस पार्टी इस पार्टी में कमी है क्या उन दोनों को देखे ना कैसे अदा गलग खड़े हैं जैसे एक दूसर को जानते ही ने तुम भी वही सोच रहे हैं जो मैं सोच रहा हूँ मैं तुम्हारी पार्टी में आया था कि शायद इन दोनों को मिलूँगा यहां पर और कुछ समझाज सको है दू सम्धिंग फादर पर्ना पार्टी में मज़ा नहीं आएगा ठीक है तुम संजीव को समझाओ मैं पीटर को समझादगा ओके पीटर येस फादर येस फादर येस फादर गुड़ पार्टी हां तुम्हारी एलेक्शन के बारे में क्या रहा है आइशा नहीं फादर क्यों तुम्हीं ने तो संजीव को जैनल सेक्रेटरी के पोस के लिए खड़ा किया और तुम्हीं कह रहे हो कि इंट्रेस नहीं है तुम्हें फादर वो अपने आपको बहुत स्मार्ट समझता है ऐसा नहीं है सन अब जैसे तुम उसके बारे में सोचते हो वो तुम्हारे बारे में यही सोचता होगा पीटर का दिल बहुत नर्म है तुम एक बार हलो कहोगे वो तुम्हें गले लगालेगा क्या आज इस खुशी के मौके पर तुम उससे दोस्ती नहीं करोगे मेरा इस पार्टी में आने का मकसद एक ही था पीटर कि मैं तुम्हें और संजीव को मिला सकूँ अब तुम्हारे मिल जाने की ख़बर देखना कल सहभी के लिए कॉलेज में धमागा होने वाला है अब आजा अरे बॉइस क्या एक दूसरे की शकल पीटर समील, नशनल कोलेज के सबसे ब्रिलियन चुटन चुमान-मारे लुने वाले झनले से कर टरी पीटर समूल, सजीव कामत सबसे पारोण कर दो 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 कर तो अभी वोट दल की किया नहीं नहीं मैं तो सभी के शीटिंग नहीं चलेगा यहां पे कॉलज का एलेक्शन नहीं है कोई सेरे एलेक्शन नहीं आप पाश्यूनिटी से काम कर रहे हैं कॉलिज स्टाफ को कॉलिज इलेक्षिन में बोलने का कोई हक नहीं है यॉर राइट, यॉर राइट मैं सान लेकिन चीटिंग करने वालों को रोकने का ड्यूटी जो है न, वह हमारा है और यह? यह अभी अभी वोट डल की गया है और अगर तुम्हें लिस्ट देखने का है न मैं इस वास्ते से नहीं आया हूँ स्टूरेंट्स को जो लेक्चर आप सुना रहे थे वो मैंने सुन लिया है अब प्रिंसिपल से मैं आपका कंप्लेंड करूँगा यू कें गो अन दू वट यू लाइक अगर चलने चलोदो ये जीत ना संजीफ कामत की है और ना ही हमारे ग्रूप की ये जीत आप सब की है इस कॉलिज की है ये यूनियन एक साल तक आपके हाथ में आई है और आप सब हमारे साथ मिलकर इस कॉलिज का नाम रोशन करेंगे ये प्रिंस मैं तो इस काबल नहीं था लेकिन आप सब ने मुझे जो पोस्ट दी जो इजज़त दी वहबबत दी उसके लिए थैंक्स कहने के लिए मेरे पास कुई वोट्स नहीं है Friends, दो दिन के बाद Breakdowns Competition Finals है जैसा कि आप जानते हैं हमारी कॉलिज से लावकुष भाग लेंगे मेरी आप सब से रिक्वेस्ट है कि आप सब वहाँ पहुंचे और हमारी कॉलिज टीम को छेयर करें तुका होड़ी मिजास आले कि तूस जीत तलो मुण A false pride That you are going to win लेकिन क्या हुआ संजीव ने सारा यूनियन कैप्चियर कर लिया और तुम देखते रहे अगर ऐसी कॉलिज से कॉलिज हमारे हाथ से निकलते रहना तो हमारा बिजनेस डेड हो जाएगा डेड अरे किस चीज की किस चीज की कमी है तुम लोगों को प्रादर हम बोलता है संजीव को हटा दो रास्ते से मिस्टेक मिस्टेक पर मिस्टेक मिस्टेक पर मिस्टेक जोएल अभी वो टाइम नहीं आया है पात्राओं वो फादर मारियो ने सारी गडबड कर दी कॉलेज के अंदर संजीव को फादर मारियो सपोर्ट करता और कॉलेज के बाहर चशांग का लेक है हम खेल पहले अंदर से शुरू करेंगे मतलब फादर मारियो देंका काबार कोर फिनिश इम आफ यह काम इलेक्शन से पहले होता तो मैं हारता ने तुम्हें सिर्फ कॉलेज की पड़ी है मुझे सारे स्टेट की पड़ी है क्योंकि मैं अपना बिजनेस और लीडर्शिप ओल्ड कर सकूँ और इसलिए फादर मारियो को फिनिश करना बहुत जरूरी है और सर्फ फादर मारियो तो क्रीस्ट है लोग बढ़ जाएंगे सर्फ लोगों ने अपना मतलब निकालने के लिए जीजस क्राइस्ट को भी सूली पे चड़ा दिया था और यह ठीक हम मार्कोस करता लो इसके भी दो रीजन है पहला सैब्वी का कॉलेश फंक्शन में होना बहुत इंपॉर्टेंट है दूसरा फादर मारियो मार्कोस से टॉयलेट में मिल चुका है मार्कोस फादर के पास कनफेशन के लिए जाएगा फादर ना नहीं बोल सकेगा और कनफेशन बॉक्स से फादर मारियो सीधा हेवन चला जाए दूसरा लोग सोचेगा यह काम हिंदू का है क्योंकि क्रिश्चन अपने फादर को कभी मार नहीं सकता प्रश्चन देना है फादर अभी प्लीज फादर आपने जो मुझे पॉलिज के टॉलेट में कहा था वास्तक मेरे दिल में गुटन सी पैदा कर विए फादर और मैं उसी के बारे में कंफेस करना चाहता हूँ फादर लेकिन मैंने तो अपने स्टूर्ण्स किया है कि मैं उनके डांस कॉंपटिशन में आऊंगा तुम्हें काम करो कट सुबह आज प्लीज फादर इस वरी इंपॉर्टन कर दो झाल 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 यह चुक्चाप बरदाश्ट करना है जुर। बुद अपनी नगर से उतरना है जुर। अहो ये की दुश्मन से ढरना है जुर। बिना कुछ कहे भुट के मरना है जुर। मरना भी जीने का अंदाज है। बुझे वही दिल की आवाज है तो गुझे मेरे दिल की आवाज तू। बुझे वही दिल की आवाज है तो गुझे मेरे दिल की आवाज तू। अर्मेश्वर। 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 संजू। अर्मेश्वर। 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 तो बुराई के काले नाख सामने आके खड़े हो जाते हैं। कि कभी ने कभी तो हमारे रास्ते से निकलेगा और यही फादर मारियो के साथ हुआ है। लेकिन फादर मारियो ने ऐसा क्या किया था चोने यह सजा मिली। बेटे तुम जाते हो फादर मारियों ने ड्रक्स के खिलाब पहले आवाज उठाई सलीम को पीटने से उन्होंने ही बचाया कि इतना ही नहीं संजू तुम्हारी योग पीटर की दूस्ती में मुनी का हाथ था लेकिन ये उन लोगों को पसंद नहीं आ है फादर मारियों उनके धंदे में दिवार हो रहे थे बस उन्हें मौका मिला उन्होंने अपने रास्ते के दिवार हटा दी मैं समझ गया ये सब डेनिस परेरा का काम है मैं उन हत्यारों को सजा दिल बाग करी रहूंगा नहीं संजू ये जंग होश में रहकर जीती जा सकती है जोश में नहीं तुमने खबरे तो पड़ी होगी सब एक दूसरे के उपर इल्जाम लगा रहे लेकिन इस समय डेनिस परेरा के खिलाफ कुछ करना इसका मतलब शहर में और हिंसा बढ़ाना होगा मैंने कुछ और प्रोग्राम बना है उन सब से निपढ़ने के लिए संजू उसमें मुझे तुम्हारा साथ चाहिए वो कैसे सर्टोर्ट्स यूनिटी तुम्हारे हाथ में है तुम यूनियन के लीडर हो फादर मारियो के खून के सिलसिले में तुमने जो स्टेटमेंट दिये वो सब मैंने पड़े तब से बेटे तुम्हारे रूप में लोगों को एक नया लीडर नजर आने लगा है और मैं कहता हूँ क्यों ने इसका फाइदा उठाए जाए मैं मेरी पार्टी के लोगों से बोलकर तुम्हें तिकेट दिलाओंगा हाँ तुम जरूर जितोगे और फिर बेटे मेरा भी तो कोई बेटा नहीं है मैं तुम्हें अपना बेटा बनाना चाहता हूँ संगिता का हाथ तुम्हारे हाथ में देकर हाँ संगिता के डैडडी है यहां के मेले अच्छा और वो तुझे छोड़ने आ है हाँ माम क्या बात है आज बड़ा खुश है तू बस यूहीं माम यूहीं क्या दुब्याद कर दो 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 एक छोटा सा फैसला करनी पाता, क्या बड़ी गंबिर समस्य है दादा साहिब, इतनी गंबिर समस्य है पुर्शत्म, जिसका अंत जल्द से जल्द होना चाहिए, अपन्द हुकम करा, पुर्शत्म, संगिता की मा के गुजर जाने के बाद, मैंने उसे बहुत प्यार से पाला, उसके हर खुशी मैंने पूरी की, राजनीती में होते हुए भी कभी उसका, मैंने ख्याल नहीं छुड़ा, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं होता, कि मेरी ही बेटी, मेरी इच्छाओ की चीता बनाए है, और पीटर उसमें आग लगा है, कौन पीटर, संगिता का बॉइफरेंड, मेरा दामाद बनने के सपने देख रहा है, संगिता उसे के साथ बाहर गई है, क्या संगिता भी उससे प्यार, अरे वहीं तो मुश्किल है, तोनों बहुत करीब आ रहे, और ये मुझे बिल्कुल पसंद नहीं, दोनों के विवाह का बंधन, मेरी सीएम की कुर्सी तक पहुँचने के पहले, कहीं मेरे गले का फंदा न बन जाए, कादा साइब, मैं समझा नहीं, अरे मराठी हिंदु भी मेरी तरफ है, वो सब नावाज हो जाएंगे कल, कहेंगे शेशांका लेकर की बेटी, दूसरे धरम में उसने दे दी, पुर्शोत्तम हम नेता लोग, नैशनल इंटेग्रेशन की बाते हम जरूर करते हैं, इंटरकास मैरेज की बाते हम जरूर करते हैं, देश की हालत को देखते हुए, अरे पण आतू नामाला असा थुड़ा स्वाट्ट, जब सब एक हो जाएगी तो हमारा क्या होगा, इसलिए पुर्शुत्तम जन्ता को अपने हाथ का खिलवना बनाय रखना जरूरी है ताकि सत्ता हमारे हाथ में रहे इससे एक फाइदा होगा क्रिश्चन्स आपके फेवर में आ जाएंगे पुर्शुत्तम तु राजनीती नहीं जानता सव क्रिश्चनों को अपनी तरफ करके हजार हिंदुों को अपने से दूर करना ये तो पागलपन होगा या जन्मा तरी सिये मोनेची आश्या बाढगायला नकू पुर्शुत्तम पीटर रुकावट है मेरे लिए रुकावट को मैं रुकूंगा कैसे अपने हुकम करा तो उसे हमेशा के लिए सुला दूगा समा ये सुहाना हो समा ये सुहाना अकिली तुम हो अकिली हम है कोई किसी का दिवाना कोई किसी का दिवाना दिवाने तुम हो दिवाने हम है समा ये सुहाना अकिली तुम हो अकिली हम है आई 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 किली तुम है ये जाहत का मासता महकता महकता ये मस्ती का आलम बहकता बहकता ये चाहक का मौसम महकता महकता ये मस्ती का आलम बहकता बहकता समा ये सुहाना अकेले तुम हो अकेले हम है कोई उसी का दिवाना दिवाने तुम हो दिवाने हम है सजाई है हमने फाबों की महतिल हमें मिल गई है मुहाबत की मन्जिल सजाई है हमने खौबों की महतिल हमें मिल गई है मुहाबत की मन्जिल समा ये सुहाना ओ समा ये सुहाना अकेले तुम हो अकेले हम है कोई किसी का दिवाना ओ हो कोई किसी का दिवाना दिवाने तुम हो दिवाने हम है समा ये सुहाना ओ समा ये सुहाना अकेले तुम हो अकेले हम है समा ये समा ये समा ये ये समा ये सिनल형 प्रफड़ दोपटिंग बाल, फजया है यहाई वाईपाए यहाई शया फजला, फिए वप जया वाईगा है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दोक कर दो कर दो कर दो 8 व कर दो साटी ज कर दो साटी जान जजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजज बिला, बिला! बिला, बिला! सु, स, इव, इव. तो तुम सच नहीं बोलोगे मैंने जो कुछ भी कहा सच का मैंने पीटर का खुल नहीं किया वो मेरा दोस्त था तुम जूट बोल रहे हो मैं तुम्हारे मुझसे निकलवा कर ही रहूंगा कि पीटर का मर्डर तुने ही किया मैंने पीटर का खुल नहीं किया नहीं किया पीटर का खूल बस पीकल बॉल्यच इविड शचुछ दिवेट्स बमाले ही कहा देजा है ओ अए हाल था ए पड़ाध और ऑन तुम्हादन शार दे चांजवा कुछ बोला वह खोफ़ेत क्या हूर है यही तो अपना चांस है कालेकर को और उसके पारटी को लोगों के समने नीचा दिखाने का पूट फिंगर इंच थ्रोट अर उस Hz उगलवाओ कि कालेकर ने उससे पीटर को मारने के लिए वह भीजा था क्योंकि कालेकर के बेटी से पीटर का वास्ता था वुल प्रिशन उन अ उसके मां का उसके मांहका उसके मदरेगा-उसके माइं के उपर वह बोलेगा जरूर बोलेगा क्योंकि ओ फैमिले टाइप का सफ다고 है शन्जीभ कामत से चोपा है कंते उस दूब लोग कानूनी ुक्माइड tut कर रहे हों नहीं चाहिए आपका यह अंधा कानून जो एक दोस्कों दोस्के कतल में फास दे मैं कहता हूं संजीव कामत अगर बेगुना है तो उसे छोड़ दिया जाएगा कब छोड़ दिया जाएगा हम सब जानते हैं उसे अंदर के तोचर किया जा रहा है हम लोग भूख हर्ताल करेंगे जी हां सर हम सब स्टूडन्स ने अपने देश के नेताओं से यही सिखा है कि जब अपनी बात मनवानी हो तो हर्ताल करो भूख हर्ताल करो धर्ना धरो चाहे इससे देश का नुक्सानी क्यों नहों तो धर्ना आज से और अभी से हम लोग करने जा रहे हैं ध संगीता, अंदर चले, जमाने की कारवाई करनी है, हां, जाओ संगीता, हम सब संजीव को जल्दी देखना चाहते हैं, संजीव, कैसी हो तुम, मैं ठीक हूँ, जाड़ी ने तुम्हारी जमानत करा लिये, मैं तुम्हारे डाड़ी और तुम्हारा हैसान नंद हूँ, मैं कभी सोच भी नहीं सकती थी कि एक ही रात में क्या-क्या हो जाएगा, पीरर सिर्फ तुम्हारा दोस्त था लेकिन मेरे लिए, मैं उसके जितना करीब थी और अब, अब, वो, संगीता, मैं तुमसे कुछ कनफेस करना चाहता हूँ, शायद जिन्दकी फिर मौका दे नदे, किनी कमजोर लंगों में मैंने तुम्हारे सपने देखे थे, तुम्हें पानी की तमन्ना की थी, आज जब पीटर नहीं रहा, ये पाप में रहिर्दे को चलनी की दे रहा है, तुम्हारा और पीटर का रिष्टा जानते हुए भी, मैंने तुमसे प्यार करने का पाप किया है, नहीं संजीव, प्यार कभी पाप नहीं होता, प्यार हमेशा बवित्र होता है, जहां मैं पीटर को दिल और जान से प्यार करती थी, वहीं तुम्हारे लिए मेरे दिल में एक प्यार भरी इज़त थी, और वो इज़त इस इजार से और बढ़ गई है, संगीता मेरे दिल से एक बोज हट गया, मैं तुम्हें यकीन दे रहता हूं, आजाद होते ही, मैं पीटर के कातिल को हजारों में ढूम निकालूंगा, उसके कातिल का चहरा आज भी मेरी आँखों के सामने घूम रहा है, अब वो ज्यादा दिन जिन्दा नहीं रहेगा, नहीं संजीव, जजबातों को विवेक पर हावी मत होने दो, हमें कॉलेज को उन दरिंदों से आजाद कराना है, जो पीटर के कातिल है, पीटर का फ्यूनरल कब है, कल, मैं पीटर के फ्यूनरल में जाना चाहता हूं, जरूर संजीव, नमस्कर दादा साहिब, अरे आओ पुरसुत्म आओ, बेटो, क्या समाचाल लाए हो, पीटर की मौत ने आग पर तेल छिड़का, और आपकी जमानत ने उसे हवा दे दी, लेकिन, लेकिन क्या, इससे डेनिस परेरा के केम्प को बहुत फायदा होगा दादा साहिब, फायदे कि वो सोचते पुरसुत्म, जिनने नुक्सान का डर होता है, यह राजनीती है, तुम देखना, हम ऐसी चाल चलेंगे कि डेनिस परेरा को चक्कर आ जाएगा, कैसी चल दाता साहिब, मैं तुझे समझाता हूँ, कल पीटर का फिर नरन है, संजीव वहाँ जाने वाला है, तुम अपने आदमियों से संजीव पर पत्थरों की बारिश करवा दो, लेकिन संजीव को तो आप अपना दमात बनाना चाहती थे, कभी किसी नेता ने मतलब निकल जाने के बाद अपने वादे पूरे किये हैं, वो भी एक चाल थी, संजीव को अपनी तरफ लाने की, यह भी एक चाल है, लोग समझेंगे कि डेनिस परेरा ने ही संजीव पर पत्थर फिकवाए, टेंशन और बढ़ जाएगा, कि कुछी दिनों में अगर हमारा प्रदेश शान नहीं हुआ, तो दूसरा सी एम लाया जाएगा, और वो दूसरा सी एम मैं, मैं, इसलिए पुर्षत्तम जितने दंगे फसाद बढ़ेंगे, उतनी सी एम की कुरसी मेरे पास आएगी, तो फिर देखिए दादा साहिब, कि फिनलोर में क्या होता है? कि दूस नहीं हुआ, अग्या है टो झाएगा में? वाँ ऑड़ दो दो जाएगे, कि फिरैजरों खोता है, वाँ वाँ सबस्तम, वाँ वात्तम, आएगे हैं। कि पावब देगे हैं। जजे पर चाहिए भाला करो नाहिए भुभाना भीलिद्गे ट्रफ़क मा माझाए एक अएग खर्फ़क घर भाला करो पाला कि वाला हुआता हाँ अजय दोग दो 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 झाल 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 मैं तुम्हे ठीक 10 बजे कल संटा मोनिका पर मिलूगा संटा मोनिका थीक है तो खल बराबर दस बजे हम लोग संटा मोनिका पर ही मिलते हैं गुड़ नाइट गालिकर गुड़ नाइट एनिस संजीए अजीए अजीए क्या बात है संजीव क्या बात है संजीव क्या बात है संजीव तुम्हारी वज़े से हम सब परिशान है और परिशान है हम सब की परिशानी है जानती हो इस शेयर में हिंसा फेलाने वाला मालूम कौन है कौन है कौन है संजीव बताओ शाशांक का लेकर एम एल ए तुम्हारे डैडी क्या क्या बात है प्रण्ट प्रण्ट अज़ प्रण्ट अजय प्रण्ट वेल्कम मिस्टर कालेकर एक कहवत है वो आये हमारी बोर्ट पे खुदा की कुद्रत है कभी हम उनको कभी अपनी बोर्ट को देखते हैं बहुत कुब देनिस इन सब के मौझूद्गे में हम बोल सकते हैं वस सबी कैस बात रहा हूँ कि ते प्यूंग हाड वह बात रहा हूँ प्लीज देनिस मैं पूरी तरह जानता हूँ तीपक वान जोड़कर को मारने वाले आदमे तुमारे ही थे जैबी की जमानत तुम ही ने करवाई और फाधर मारयो का कतल भी तुम ही ने करवाई तुमने अपने इस आदमी के जरिए क्या-क्या नहीं करवाई सब काउंच नहीं करूँगा लेकिन बेकरी बलास्ट पीतर का मज़ तुमने इसी से करवाई और संजीव पे पत्थर भी तुमने इसी आदमी के जरीये फिक्वाई हाँ मैं मानता हूँ कि तुमने और मैंने अपने-अपने मतलब के लिए किन-किन का खून बहाया है यही तो राज नीती है मैं जो चाहता था वह जल्दी पूरा होने वाला है मैं कुछी दिनों में CM बनने वाला हूँ और इसी लिए तुम्हारी तरब दोस्ती का हाथ बढ़ाना चाहता हूँ मैंने कब कहा मैं CM बनना चाहता हूँ मैं जानता हूँ मेजरिटी आपकी मुझे तो सिर्फ अपने दो नंबर के दंदे से मतलब है मेरे CM बनने के बाद तुम्हें हर तरह से छूट है लेकिन तुम्हारे धंदे में 25 का मेरा भी होना चाहिए मैं तब तक आपका पूरा साथ दूंगा जब तक मेरे काम होते रहेंगे डन डन बहुत अच्छे बहुत अच्छे आओ बेटे संजू आओ मुझे देखकर आपको हैरत तो नहीं हुए हैरत कैसी हमें तो खुशिव ही तुम्हें या देखकर हम तो तुम्हारा ही इंतजार कर रहे थे सही मौक्य पर आ गया हूँ इन से मिलो आप है टेनिस परेरा वही जो के अलम की नेतागेरी की आर में सारे स्टेट में ड्रग्स का जाल पहलाए बैठा है जो फादर मारियो और इंस्पेक्टर बांडोटकर का कातिल है जिसका जाल तोडने के लिए आप मेरी मदद चाते थे और आज यह आपके साथ हा आओ जहां तुम्हारी सही जगह है कालेकर साहब अब मैं आपकी शत्रंश का महरा नहीं बनूगा मैं अपनी जगह जान गया हूं मेरी जगह मेरे देश के लोगों के बीच में है ना कि आप जैसे दुश्मनों के बीच हाहां बेवकुब मत बनो संजीव जनता तो बेवकु तुम्हारे जगा सत्ता है चंता नहीं नहीं कालेकर साग चंता बहुत बेवकूफ बन चुकी है लेकन अब नहीं बनेगी मैं उनके पास जाओंगा उन्हें बताओंगा इन्हें पहचानो ये अपने मतलब के लिए कुछ भी कर सकते हैं इसायों के नेता बनकर ये एक भोले भ करदारे देकर भाई को भाई से लड़वा सकते हैं पहचाने ये वही हैं जिन्हों ने अपने मतलब के देश के दोल टुकड़े कर दिये बजाब आसाम और गुर्खा लैंड आज इनी जैसे नेताओं के काले-कर्टूतों के शिकार है अज सारा देश इनी जैसे मक्कार नेता तो मगर अफसोस है यंग मैन ये तुम्हारा लेक्चर जनता तक नहीं पहुंचेगा ये तुम्हारा लास्ट लेक्चर होगा देखता हूं मुझे कौन रोकता है कि जना अजलए देखता है चाचल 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 साभी, उसे लोगों तक नहीं पहुंच दिने ना साभी, तेंके काभार कोर साभी, फगने बंदो साभी, फिनिश इम आफ साभी, न स्फाइसर, थे हाएसर साभी, थे हाएसर साभी, दूँए, बंदो साभी, थे हाएस Sus приним कर दो, कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो संज, संज, संज! 鬆, 5, 5, 6, 6, 6, 6 , संज! झाल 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 झाल